नमस्ते दोस्तों, स्वागत है आप सबका स्पेशल लिविंग ब्लॉग में। मैं आपके दोस्त पूजा स्वागत करती हूँ आप सभी के मेरे चैनल पर। तो दोस्तों कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ सभी अच्छे होंगे और मैं आज ठीक हूँ। तो दोस्तों यहाँ पे मैंने प्याज और मतलब जो भी है बेसन वगैरह पहले मिला लिया था और तो देखिए इसे मैंने फ्रीज़ में रख दिया था, इस वजह से सॉफ्ट हो थोड़ा सा और थोड़ा सा पानी सा आ रहा है। तो आज मैं इसे ना ब्रेड में इस तरह लपेट के बनाऊँगी और छोटे पीसेस लिया है ब्रेड की। बच्चे क्या करते हैं, थोड़ा सा खाते हैं और बाकी का फेंक देते हैं। तो देखिए इस तरह से लपेट के और है ना इस तरह पकौड़े बना रही हूँ। इससे जो है बच्चों का पेट भी भरा हुआ रहेगा और इसमें है ना मैंने कुछ भी नहीं डाला, मिर्ची वगैरह, हरी मिर्ची, लाल मिर्ची, तो ये बच्चे भी आसानी से खा लेंगे और मैं भी चाय के साथ जो है नाश्ता कर लूँगी। तो इस वजह से मैंने इसे बना लिया है। तो आप भी बरसात के मौसम में इस तरह से पकौड़ा का ज़रूर ट्राई करें। तो दोस्तों अभी देखिए चाय बनाने वाली हूँ, थोड़े से दूध बची हुई है तो सोचा चाय बना लेती हूँ सबसे पहले। आज रोटी वगैरह कुछ ही नहीं बनाए, अभी अभी उठी हूँ और अभी टाइम हो रही है नौ, सुबह की नौ बज रही है। तो लेट होने की वजह से ना सबसे पहले चाय बनाऊंगी मेरे लिए। सारा काम गड़बड़ है। देखिए रात के बर्तन रखी हुई है और एक्चुअली क्या कल रात को है ना तीन बज गया था मुझे सोने में और नींद तो आई नहीं, फिर बाद में सोया भी नहीं। और यहाँ पे बच्चे <laughs> तो उनको भूख लग गई होगी क्योंकि नौ बज रही है, दस बजे इनका ब्रेकफास्ट का टाइम है। तो आज रोटी वगैरह कुछ ही नहीं बनाया, तो इसीलिए ब्रेकफास्ट में आज इनको केला दिए। और केला दिए, केला से तो पेट भरेगा नहीं। अब बनाऊंगी उनके लिए सूजी वगैरह। हाँ सूजी बनाने वाली हूँ आप लोगों के नाश्ते में। आज नहीं बनाऊंगी रोटी, आज रोटी कैंसिल। और दोपहर का जो खाना है वो थोड़ा जल्दी बना लूँगी क्योंकि सूजी से उनका पेट नहीं भरता है। दूध मतलब बहुत ही थोड़ा सा है तो इसमें थोड़ा पानी मिला दूंगी। और देखिए आप थोड़ा ज़्यादा हो गया पानी मिलाने से। इसके पापा जब रहते थे ना तब तो मैं चाय भी नहीं पीती थी, ये हाल ही में पीने लगी हूँ, जो एक खर्चा एक्स्ट्रा होने लगी है। पहले नहीं पीती थी ये चाय, बस थोड़ा सा अब ऐसा मान लीजिए लत सा हो गई है। कहते हैं ना कि इंसान किसी की याद में कोई कुछ करता है, कोई कुछ करता है, तो मेरी ये चाय की लत लग गई जो अब ना सुबह एक टाइम तो पीती पीती हूँ और मैं तब भी नहीं पीती, लेकिन मुझे किसी ने एक दो बार पिला दिया तो उसके बाद में फिर अब आदत सी हो गई है। तो अब तो है ना सुबह उठ के पहले चाय ही बनाती हूँ। तो फाइनली देखिए चाय बन चुकी है और ये अच्छे से मतलब उबल चुकी है, कलर भी बहुत ही बढ़िया आया है। चाय तैयार हो गई मेरी। छलनी वगैरह तो वैसे मंजा हुआ है, ये रात को 12 बजे बाद में जो बर्तन हुआ ना वो है। और चेरी वगैरह मांजना पड़ेगा, चूहों ने इतना ज़्यादा उदम मचा रखे ना, दुखी कर दिए। देखिए लोटा वगैरह चूहों ने गिरा दिया। और ये कांच का बर्तन है, ये इसमें मैंने ही खाया है। तो ये सब जो है रात को 12 बजे के बाद के बर्तन है।
वैसे मेरे दस रुपये का खर्चा बढ़ गया। अब मैं सुबह थोड़ा सा चाय लेती हूँ और शाम को भी थोड़ा सा चाय लेती हूँ। लेकिन क्या कहें उस बंदे से जिन्होंने मुझे पिलाया। खैर, जो भी होता है अच्छे के लिए होता है। तो शायद मेरी ये लत लगनी थी तो लग गई। Thank you thank you किसी ने मेरा कुर्सी को सही कर दिया। आहा, और ये बंदा छोटका केला खा रहा है। मतलब देखिए, इसको मैं चाय बना ली, मैंने चाय बना लिया है और जो रात की मजी हुए बर्तन थे ना, वो सूख गया था तो उसे भी मतलब छीका में रख दिया। और ये अभी तक केला खाए जा रहा है। और केला का इसने कितना खाया है? थोड़ा सा, जरा सा केला भी नहीं खाया है, पूरा केला ऐसे कैसे मतलब हाथ में ले रखा है। पता नहीं मेरा बच्चा खाना क्यों नहीं चाहता है, ये नहीं खाने की वजह से है ना और ज़्यादा कमज़ोर है। मैं कोशिश तो करती हूँ कि ना हर तरह से उनको डाइट का जो खास कर का है उसका ध्यान रख पाऊँ। और इस वजह से है ना आ, मतलब कैसे भी चाहे सब्जी में नहीं भी लाऊं और ये दोनों भाई के लिए ज़रूर लेके आती हूँ। और वो थोड़ा सा फल फ्रूट लेके आती हूँ ताकि ये लोग खा लें। और मेरे नसीब तो देखी जाएगी कभी होगा कि नहीं। और एक माँ बच्चों से बढ़कर कुछ सोचती भी नहीं है। लेकिन है ना मेरे बच्चे खाते ही नहीं है। देखिए ये ले रखा है, बस ये पता नहीं कितने घंटे में खाएगा। चाहे कोई सा भी फल उठा लो, दोनों में से कोई नहीं खाते हैं। ऐसे ही बस लेके रख देता है हाथ में दस घंटे में। सोनू ने आज तो फिर भी फिनिश कर दिया है, लेकिन और दिन ऐसा करते नहीं। खाओ केला खाओ, खाओ ना, हाँ खाओ।
मम्मा मैं भी इतना होता था ना तो मैं भी ये भी तो मैं भी।
ओहो पता नहीं कितने घंटे में खाएँगे, समझ नहीं आ रही है। और ये मैंने ले लिया चाय, तो मैं भी चाय पी लेती हूँ। और चाय पीने के बाद में बनाऊंगी सूजी, लेकिन सूजी है ना नमकीन बनाऊंगी और हाथों हाथ इनको खिला दूंगी। वैसे ये केला खा रहा है पर छोटू पता नहीं केला नहीं खा पाएगा, उसको शायद खिलाना पड़ेगा। खा लोगे केला? खा लोगे? <laughs> मुंह में ले रखा है, ऐसे कब तक खाएगा ये जाने। तो दोस्तों मेरे घर में जो है ऑलमोस्ट जो सारा सामान है ख़त्म होने को आया है और मेरे हाथ में पैसा भी नहीं है। एटीएम में भी मतलब पूरी तरह से पैसा ख़त्म हो चुका है। तो देखिए जो मैंने आज खिचड़ी बनाई है ना, वो बिल्कुल मतलब सफ़ेद दिख रहा होगा, लग ही नहीं रहा होगा खिचड़ी है। एक्चुअली क्या आज हल्दी ख़त्म हो गई है और मेरे पास हल्दी था नहीं, तो बगैर हल्दी की बनाई है। और अब तो पता नहीं कितने दिन चलेगा ये बिना हल्दी की। तो बिना हल्दी की देखिए बिना कलर की खिचड़ी ऐसा ही दिख रहा है, बस सिर्फ दाल और चावल है, इससे बनाई है और नमक डाला है, नमक तो है ही। और अभी मैं ना फल फ्रूट काट रही हूँ क्योंकि सोनू और छोटू के लिए अभी काट के रखूँगी ताकि वो लोग शाम को जल्दी से खा ले। और मेरा मतलब ये छीलने काटने का जो झंझाट है वो भी ख़त्म हो जाए। तो यहाँ पे रखी हुई थी दो आम और थोड़ा सा पपीता। पपीता मैंने आधा ही लिया है यहाँ पे, क्योंकि दो आम है, फिर भी देखूँगी अगर इसमें दो आम से कंप्लीट हो जाएगा तो इतना पपीता भी नहीं चाहिए। और छोटे छोटे टुकड़े कर रही हूँ ताकि छोटू जो है वो आसानी से खा सके। सोनू तो खा लेगा, वो बड़ा है, लेकिन छोटू अभी भी फंसा लेता है, इसलिए टुकड़े करना पड़ रहा है, नहीं तो कोई दिक्कत नहीं था। तो देखिए एक आम काट लिया तो मुझे लग रहा है काफ़ी है। अब दूसरे आम काटने के बाद मुझे लगेगा नहीं कि मतलब और चाहिए, लेकिन फिर भी अगर ज़रूरत पड़ेगी तो थोड़ा सा लेना ही पड़ेगा।
तो
दोस्तों फाइनली मुझे जैसा लग रहा था कि मुझे इतना फ्रूट्स चाहिए नहीं, तो दो आम से काफ़ी हो गया था, लेकिन पपीता मैंने काट लिया था पहले ही, इस वजह से उसमें से थोड़ा पपीता लेना भी मतलब ज़रूरी था। और मेरे साथ ही जो है बच्चे खड़े थे, बार बार मांग रहे थे, तो मैंने थोड़ा सा पपीता काट के उनको दे दिया हाथ में खाने के लिए। और मैंने जो बचा पपीता था उसमें से देखिए चूल्हे के ऊपर थोड़ा सा रख दिया है और थोड़ा सा काट रही हूँ, क्योंकि इतना फ्रूट्स नहीं चाहिए, कुछ ज़्यादा ही हो गया। और इनमें से मैं भी ले लूँगी थोड़ा सा, इतना ज़्यादा बच्चे खाएंगे नहीं। तो ये हो गया मेरी शाम की बच्चों के नाश्ते की तैयारी।
और
शाम के लिए फ्रूट्स काटा है तो इसे मतलब रखना पड़ेगा, तो मैं सोच रही हूँ रोटी के टिफ़िन में रखूँ, लेकिन ये जो मैंने प्लेट लिया था थोड़ा बड़ा था, इसमें नहीं आ रहा था, तो फिर फाइनली मैंने रोटी के टिफ़िन में डाल दिया कैसरोल में और उसे रख दिया। लेकिन कैसरोल को भी है ना चूहों ने नहीं छोड़ा, उसे भी अच्छी तरह काट लिया है। उसमें रोटी की खुशबू की वजह से इस तरह काटा है। बाकी रोज़ मांजती हूँ लेकिन फिर भी रोटी का खुशबू तो आ ही जाती है। और ये है चावल कल रात का, ये फ्रिज में रखी हुई थी, लेकिन है ना ये छोटा कुकर है तो इसको वैसे ही रख दिया था, फ्रिज में निकाला नहीं था, क्योंकि इसे मैं वैसे ही गर्म करने वाली हूँ। जैसे अपन नॉर्मली चावल बनाते हैं तो उस चावल है ना थोड़ा सा
थोड़ा सा हार्ड हो गई है, तो इस वजह से पानी डालकर अगर बॉईल करूँगी ना पाँच सात मिनट तक तो ये क्या वापस से सॉफ्ट हो जाएगी और ख़राब नहीं हुई है फ्रिज में रखने की वजह से, तो फिर मैं खा लूँगी, ये वेस्ट नहीं होगा। तो दोस्तों देखिए पाँच से सात मिनट बाद में मैंने यहाँ पे चावलों के मार निकाल लिया छलनी में और खाने के लिए मैं यहाँ पे परोस रही हूँ। तो थोड़ा सा चावल डुल गई है, तो देखिए इसमें मैंने मतलब ले लिया थाली में। और इसमें मैंने चकुंदर की सब्जी है, पिछले रात बची हुई थी फ्रिज में, तो उसे गर्म कर लिया है। और साथ में मैंने दो मिर्ची फ्राई और फ़िश फ्राई ले लिया है। तो दोस्तों मैं यहाँ पे सुबह का नाश्ता करते हुए वीडियो को यही ख़त्म करती हूँ और मिलती हूँ फिर किसी नए वीडियो के साथ में। तब तक के लिए नमस्ते, जय हिंद।